हेलो फ्रेंड्स, तो आपका स्वागत है हमारे चैनल में। तो आज मैं फिर से आप लोगों के साथ एक ऐसे मज़ेदार नाश्ता की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, जिसे खाने के बाद आप बाहर के समोसा कचौड़ी खाना बिल्कुल ही भूल जाएंगे। और इसे हम तैयार करेंगे घर के केवल कुछ ही बेसिक सामानों से, ज़्यादा कुछ भी नहीं चाहिए इसे बनाने के लिए। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और मज़ेदार बन करके तैयार होता है। अगर आपको सुबह की जल्दबाजी में कुछ समझ ना आ रहा हो तो आप इस नाश्ते को ज़रूर से ट्राई कीजिएगा, सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। और यदि आपको ये नाश्ता की रेसिपी पसंद आ जाए तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल पर यदि नए हो तो चैनल को भी ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इस नाश्ता को बनाने के लिए सबसे पहले हम आटा लगाएंगे। उसके लिए यहाँ पर हमने दो कप आटा ले लिया है। इसमें स्वाद के अनुसार नमक ऐड कर लेंगे। एक छोटी चम्मच जितना ऑयल डालेंगे। ऑयल और नमक को आटे में अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और इसमें थोड़ा थोड़ा सा पानी डाल करके इसका सॉफ्ट सा आटा लगा करके तैयार कर लेंगे। जिस तरह से हम रोटी पराठे के लिए आटा लगाते हैं उसी तरह का हमें आटा लगा करके तैयार कर लेना है। तो देखिए हमने यहाँ पर आटा लगा करके तैयार कर लिया है। उसको ऊपर से कवर कर लेंगे और कुछ देर के लिए इसको रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे। तब तक हम कर लेते हैं दूसरी तैयारी। उसके लिए हमने गैस के ऊपर एक पैन रखा है। पैन जब गर्म हो जाएगा इसमें एक चम्मच ऑयल डाल लेंगे। ऑयल गर्म होने के बाद इसमें जीरा डालेंगे। जीरा जब हल्का सा ब्राउन हो जाएगा तब इसमें हमने एक मीडियम साइज़ के कटे हुए प्याज को ऐड कर लिया है। आप चाहें तो इस नाश्ते को बिना लहसुन प्याज के बना सकते हैं। मैंने यहाँ पर सिर्फ प्याज ही डाला है, लहसुन नहीं डाला है। जब प्याज हल्का सा भुन जाएगा तो इसमें कुछ सूखे मसाले ऐड करेंगे। तो मैंने यहाँ पर एक चौथाई चम्मच जितना हल्दी पाउडर, एक चौथाई चम्मच जितना लाल मिर्च का पाउडर ऐड कर लिया है, आधा चम्मच धनिया का पाउडर ऐड कर लिया है, एक चौथाई चम्मच यहाँ पर गरम मसाला ऐड कर लेंगे और आधे चम्मच के करीब यहाँ पर मैंने चाट मसाला ऐड कर लिया है। बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आ जाएगा इसके अंदर। आप चाहें तो इसमें कुछ और सूखे मसाले भी ऐड कर सकते हैं, जैसे कि जीरा पाउडर, किचन किंग पाउडर। मैं यहाँ सिर्फ बेसिक मसालों का ही यूज कर रही हूँ। इन मसालों को थोड़ी देर भून लेंगे, ज़्यादा देर नहीं भूनेंगे, नहीं तो मसाले जल जाएंगे। तो यहाँ पर मसाला भून चुका है। अब यहाँ पर इसमें ऐड कर लेंगे चार मीडियम साइज़ के उबले आलू, जिसको मैंने पहले ही मैश करके रख लिया है। इनको हम पैन में डाल लेंगे और आलू को भूनते समय इसमें स्वाद के अनुसार नमक भी ऐड कर लेंगे। ज़्यादा भूनने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, दो से तीन मिनट में ही ये आलू का मसाला बन करके तैयार हो जाता है।
बहुत ही सिंपल सी रेसिपी है, खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो देखिए ये आलू का मसाला जो है वो भून करके तैयार हो चुका है। इसे मैं भूनते भी जा रही थी और इसके बड़े टुकड़े जो थे उसको मैश भी करती जा रही थी। मसाला भुन जाने के बाद इसमें थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया डाल लेंगे, जिससे टेस्ट इसका और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। हरा धनिया को मिक्स कर लेंगे, गैस को ऑफ कर लेंगे और इन आलूओं को एक बाउल में हम अलग कर लेंगे। इसे ठंडा होने देते हैं। इधर हम आटे को चेक कर लेते हैं। आटा भी अच्छी तरह से सेट हो चुका है। इसको एक बार मिक्स कर लेंगे। मिक्स कर लेने के बाद इसमें से हम बड़ी सी लोई तोड़ लेंगे। हाथों पर चिकना करते हुए अब इस लोई से हम एक बड़ी सी रोटी बेल करके तैयार कर लेंगे। लोई के ऊपर थोड़ा सा सूखा आटा लगा लेंगे, जिससे कि बेलने में परेशानी ना हो, अच्छे से रोटी बेल जाएगी। तो यहाँ पर हमने रोटी को बेल करके तैयार कर लिया है। नाश्ता एक साइज का बने उसके लिए हमने एक छोटी सी कटोरी ले ली है और इस कटोरी से हम इस तरह से सर्कल शेप में कट कर लेंगे। तो एक बार में तीन तीन कचौड़ियाँ यहाँ पर बेल करके तैयार हो जाएगी। आप चाहें तो इसको छोटे छोटे पूरियों की तरह भी बेल सकते हैं। मैंने बड़ी रोटी बेल ली थी, उसमें से छोटी छोटी यहाँ पर पूरी की तरह इसको कट कर लिया है। अब एक्स्ट्रा आटा जो बचा है उसका भी हम बाद में बेल करके इसी तरह का पूरी का शेप दे देंगे। इसी तरह से जितना भी आटा है या फिर जितना भी हमें नाश्ता बनाना है उतना हम बेल करके काट करके अलग कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पर मैंने कुछ पूरियों को इस तरह से बेल करके काट लिया है। तो चलिए अब इसको सेक लेते हैं। उसके लिए पैन या फिर कोई तवा ले लेंगे। तवा या पैन को गर्म करने के बाद इसको उलट पलट करके हल्का सा सेक लेंगे। बहुत ज़्यादा इसको सेकना नहीं है, हल्का ही सेकना है। तो देखिए मैंने इसको पलट पलट करके दोनों ओर से हल्का हल्का सा सेक लिया है। अब इसे सेक लेने के बाद इसको एक दूसरे प्लेट में निकाल लेते हैं और बचे हुए कचौड़ियों या फिर इसको पूरी भी बोल सकते हैं, इसे भी पलट पलट करके दोनों ओर से हल्का सा सेक लेंगे। गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रखेंगे, हाई फ्लेम पर इसको नहीं सेकेंगे। तो देखिए दूसरा बैच भी ये सेक करके तैयार हो चुका है, इसे भी निकाल लेते हैं। अब इस तरह से इसको सेक लेने के बाद एक प्लेट या फिर किसी चकले के ऊपर ही एक एक करके इस तरह से इसे रखते जाएंगे। इसके ऊपर जो हमने आलू वाली स्टफिंग बना करके रखी है उसको डालेंगे। इसको पूरे में अच्छी तरह से फैला लेंगे। अब इसको आलू को फैला लेने के बाद मैंने यहाँ पर छोटा सा टुकड़ा पनीर ले लिया है। इस पनीर को हल्का सा ग्रेट करके इसके ऊपर डाल लेंगे, जिससे नाश्ता देखने में तो सुंदर लगेगा ही, साथ साथ ये हेल्दी और टेस्टी भी हो जाएगा। पनीर को इस तरह से ग्रेट करके डाल लेने के बाद इसके ऊपर थोड़ा सा चिली फ्लेक्स डाल लेते हैं, जिससे नाश्ता देखने में और भी ज़्यादा सुंदर लगेगा।
तो अब यहाँ पर मैं आपको दूसरे तरीके से नाश्ता को बना करके बताती हूँ। तो मैंने क्या किया है कि इसके ऊपर थोड़ा सा मेयोनीज डाल लिया है, थोड़ा सा टमाटो केचप डाल लिया है। इसको अच्छी तरह से इसके ऊपर लगा लेंगे। उसके बाद आलू वाली स्टफिंग डालेंगे, फिर से इसके ऊपर ग्रेट करके पनीर को डाल लेंगे, ऊपर से थोड़ा सा चिली फ्लेक्स भी डाल लेंगे। तो आप चाहें तो सिर्फ मेयोनीज भी इसके ऊपर लगा सकते हैं या फिर टमाटो केचप लगा सकते हैं, या फिर दोनों में से कोई भी नहीं लगाना चाहते हैं तो ऐसे भी इसको बना सकते हैं। तो ये नाश्ता हमने बना करके तैयार कर लिया है। अब चलिए इसको सेक लेते हैं। तो गैस के ऊपर हमने पैन रखा, पैन को गरम कर लिया। उसमें थोड़ा सा घी या बटर डाल लीजिएगा, आपको जो भी पसंद हो वो आप डाल सकते हैं। और नाश्ते को हम एक एक करके इसमें डाल लेंगे। तो आप चाहे तो एक बार में एक भी सेक सकते हैं। मैंने यहाँ पर एक बार में तीन नाश्ता को डाल लिया है। और जिस तरफ हमने स्टफिंग लगाई है उधर पहले सेक लिया है। जब हल्का सा सिक जाएगा तब इसको दूसरी ओर पलट लेंगे और पलट करके इसको हम थोड़ी देर और सेक लेंगे। गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रखेंगे। बहुत ही जल्दी ये सिक करके तैयार हो जाता है। मैंने इसको बहुत ही कम घी में सेका है, आप चाहे तो इससे ज़्यादा भी घी इसमें डाल सकते हैं। और जब ये नाश्ता सिक जाएगा तब हम इसे निकाल लेंगे। तो एक नाश्ता हमारा सिक करके तैयार हो चुका है, इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं और सारे नाश्ते को इसी तरह से सेकते जाएंगे और प्लेट में निकालते जाएंगे। तो देख सकते हैं मैंने यहाँ पर कुछ नाश्ते को बना करके तैयार कर लिया है। आप देख सकते हैं नाश्ता देखने में कितना ज़्यादा अच्छा लग रहा है, खाने में ही ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगने वाला है फ्रेंड्स। और इसे बनाने के बाद आप बाहर के समोसा कचौड़ी तो खाना बिल्कुल ही भूल जाएंगे। हर बार इसी तरह का नाश्ता बना करके आप खाएंगे, बच्चे बड़े सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। इसको आप सुबह शाम कभी भी बना करके खा सकते हैं, बच्चों को लंच बॉक्स में दे सकते हैं। तो फ्रेंड्स आपको ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। रेसिपी पसंद आ जाए तो वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर से कर दीजिएगा। फिर मिलते हैं इसी तरह की नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय, थैंक्स फॉर वॉचिंग।